Hello everyone, a very warm welcome to all of you in my YouTube channel. मैं हूँ Dr. Pratibha, आपकी Physiotherapist. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे शिन स्प्लिंट स्पेन यानि रणिंग करने के बाद जो लेक्स में दर्ध होता है उसको कम करने के लिए 6 best easy and effective exercises के बारे में. इस conditions are related already मैं पहले भी एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसे आप लोगों ने काफी पसंद किया है. इसमें अच्छे से explain किया है कि पैरों में ये परिशानी शुरू होने के क्या कारण होते हैं, इसके क्या-क्या risk factors होते हैं और इसी के साथ treatment में self-care measures और preventive measures के बारे में भी बताया गया है. आप इस वीडियो को उपर आ रहे, आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं. वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभीता किये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बैल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि हर लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें. इसमें सबसे पहली exercise है टिबियालिस एंटिरियर मसल स्ट्रेचिंग. ये exercise करने के लिए आप दोनों legs को सीधा करके back support के साथ जमीन पर बैट जाईए. इसके बाद दोनों पैर के पंजों को पूरा नीचे की तरफ ले कर जाईए. नीचे करने पर shin area जहां पर इस condition में usually दर्ध होता है, वहां आपको stretch feel होगा. इस stretch को करीब 30 seconds तक hold करें और relax होकर फिर से exercise को करें. ये एक simple सी exercise है जिसे करने पर बहुत सारे runners और athletes को आराम मिल जाता है. लेकिन इसमें ऐसा भी होता है कि कई लोगों को ज़्यादा stretch feel नहीं होता है. अगर ऐसा है तो आप इसकी advance form पर आ जाईए. इसके लिए पूरा roll होकर आप अपने पंजो और हातों पर आ जाईए. और फिर tibialis anterior muscle को stretch करिए. इसमें और भी अच्छा stretch लाने के लिए आप इस तरह से भी knees को fold करके बैठ सकते हैं. इसमें toenail floor से touch होना चाहिए. टibialis anterior muscle stretching के लिए इस position में आप 30 seconds तक बैठिए और फिर relax हो जाईए. सेम exercise को दो बार और repeat करिए. अब आते हैं second exercise पर जो है calf stretching. ये exercise करने के लिए आप towel को roll करके अपने पंजे पर इस तरह से लगा लीजिए. और फिर towel के दोनों ends को अपनी ओर इस तरीके से pull करिए. pull तब तक करिए जब तक calf muscle में अच्छा stretch feel होने लगे. इस stretch को 30 seconds तक hold करिए और फिर relax होकर दो बार और repeat करिए. ये दो stretching exercises करने पर कुछ दिन बाद जब दर्द में थोड़ा आराम आ जाए तो आप फिर strengthening exercises करना शुरू करें. इसके लिए आप एक theraband लीजिए. ये एक टाइप का लास्टिक bend होता है जो resistance देता है. exercise करने के लिए इसके एक end पर एक loop बना कर पैर के पंजे पे इस तरह से फसा लीजिए. और bend को हाथ में इतनी length पर पकड़ लीजिए कि foot को जब आप नीचे लेकर जाएं तो आपको resistance feel होना चाहिए. तभी calf muscle strengthen होगी. ये exercise करने में एक बात का ध्यान रखें कि foot controlled way में move होना चाहिए. अगर foot इधर उधर wiggle होता है तो थेरबेंड की थोड़ी length बढ़ा कर resistance कम कर लें. और फिर smooth way में exercise को करें. इस exercise को आप एक बारी में 20 से 25 बार repeat करिए और दिन में 2 बार करिए. अब आते हैं second strengthening exercise पर. इसमें आपको toe walk और heel walk करना है. ये exercise भी काफी effective exercise है. शीन पेन को कम करने के लिए. इसमें अगर आप अपने room में ही एक बारी में 20 से 25 बार चकर लगा लेते हैं तो इतना काफी है. अगर ये सभी exercises आप आराम से कर पा रहे हैं तो आप इसमें और भी exercises add-on कर सकते हैं. जैसे toe drag इसमें आप अपनी toe को floor से drag करते हुए आगे लेकर आईए. ड्रैक करने में आपकी leg की front muscle stretch भी होगी और साथ में strengthen भी होगी. इसे आप एक बारी में 10 बार repeat करिए. strengthening exercise में एक और advanced exercise है जिसे आप add-on कर सकते हैं. वो है heel raise exercise. ये exercise करने के लिए आप अपने दोनों पैर के पंजों को CD पर supported रखें और ADO को हवा में रखें. इसके बाद ADO को gently नीचे लेकर आएं और फिर उपर लेकर जाएं. इसे आप 20 से 25 बार repeat करें. इस exercise को आप धीरे-धीरे ही करें और controlled moment के साथ ही करें. इसमें balance को maintain करने के लिए आप railing को अच्छे से पकड़ कर रखें. इन सभी exercises को आप लगातार दो हफ़ते करिए और इसी के साथ कुछ self-care measures भी करिए. जैसे affected part को ज्यादा से ज्यादा rest दे, उस पर दिन में 4-5 बार, 20-20 मिनट के लिए आइस को कपड़े में लपेट कर आइसिंग करें. ऐसा आप लगातार 2-3 दिन के लिए करिए. अगर पैर में दर्द के साथ swelling भी है तो इसके लिए compression bandages और socks भी पहनिए. दो हफ़ते exercises और self-care measures लेने के बाद भी अगर आपका दर्द ठीक नहीं होता है, तो ऐसे में आप अपने doctor से एक बार जरूर consult करें. अभी फिल हाले इस वीडियो में इतना ही, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है और आपके लिए useful है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, और साथ ही अपने friends और relatives को ज्यादा से ज्यादा share भी करें. Thank you.